सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अभी बज रहे हैं नौ बज के पचास मिनट में, वीडियो जल्दी डाल रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा मार्केट कह सकते हैं कंफ्यूजिंग स्टेज में है, ताकि आपको ट्रेड लेने में बहुत आसानी यहाँ पे मिल जाए। अगर हम निफ्टी की बात करें तो निफ्टी ट्रेड कर रहा है सोलह हज़ार पाँच सौ सत्रह पे और Bank Nifty ट्रेड कर रहा है आपका पैंतीस हज़ार एक सौ साठ पे। अगर ऑप्शन चेन डाटा को अगर समझने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे हमें क्लियरली दिख रहा है जो सोलह पाँच सौ की कॉल है वहाँ पे ओपन इंटरेस्ट बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। थर्टी टू लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हो गया है। सोलह पाँच सौ के पुट पे फोर्टी वन लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। सोलह छः सौ की बात करें तो इकतालीस लाख का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे और पुट साइड पे आपको यहाँ पे कितना दिख रहा है, करीब बीस लाख का ओपन इंटरेस्ट रह गया है। और सोलह सात सौ की बात करें तो पचास लाख का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे और पुट साइड पे सिर्फ ग्यारह लाख का ओपन इंटरेस्ट रह गया है। अब देखो यहाँ पे समझने की चीज़, देखो ऑप्शन चेन डाटा आपको ये इंडिकेट कर रहा है मार्केट नेगेटिव है, ठीक है ना। बत्तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट मॉर्निंग ट्रेड में ऐड हो गया सोलह पाँच सौ की कॉल में, जो कि नियरेस्ट कॉल है, ठीक है ना। अब या तो ये कॉल राइटर स्ट्रांगली मार्केट को नीचे ले जाएंगे या फिर मार्केट सोलह पाँच सौ पे सपोर्ट लेके ऊपर बाउंस कर जाएगा। क्योंकि देखो सोलह पाँच सौ पे कॉल राइटर आने का मतलब क्या है कि मार्केट नेगेटिव है, नीचे जा सकता है, ठीक है। बट नीचे जाने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, जाहिर सी बात है जो क्यूज़ होने चाहिए, जो इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, न्यूज़ होनी चाहिए, वो नेगेटिव होनी चाहिए। बट क्या आपको नेगेटिव न्यूज़ है? फिलहाल तो कुछ नहीं दिख रही है। अगर हम ग्लोबल मार्केट की भी बात करें तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में देखते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे कि डाउ फ्यूचर करीब 140 पॉइंट ऊपर है, नैस्डैक फ्यूचर 100 पॉइंट ऊपर है, ऑलमोस्ट 92 पॉइंट ऊपर है। तो हमारे पास क्यूज़ तो नेगेटिव है नहीं, तो कहीं ना कहीं ये जो कॉल राइटर्स हैं यही मार्केट को शॉर्ट कवरिंग के थ्रू ऊपर ले जाएंगे। अगर मार्केट ने नीचे सपोर्ट ले लिया और कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर मूव करने लग गया तो फिर यही शॉर्ट कवरिंग मार्केट को ऊपर ले जाएगी। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ मार्केट थोड़ा सा कंफ्यूजिंग स्टेज में है फिलहाल, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। अगर चार्ट पे अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो देखो चार्ट आपकी आंखों के सामने है। जैसे कि मैं आपको बोल रहा हूँ कि यही कॉल राइटर्स जो है ना, ये जो सोलह पाँच सौ पे एग्रेसिव कॉल राइटर्स आए हैं, यही कॉल राइटर्स मार्केट को ऊपर भी ले जा सकते हैं बिकॉज ऑफ शॉर्ट कवरिंग। अगर मार्केट नीचे नहीं गिरा, नीचे गिरने के लिए हमारे पास क्यों चाहिए, अगर ग्लोबल मार्केट नेगेटिव होते, सौ दो सौ पॉइंट नीचे ट्रेड कर रहे होते, या नैस्डैक फ्यूचर आपको सौ डेढ़ सौ पॉइंट नीचे ट्रेड करता हुआ दिखाई देता, तो हम एग्रेसिव सेल कर सकते थे। बट यहाँ पे क्या है, एक कंफ्यूजिंग मार्केट है, ये वॉलेटाइल मार्केट रहेगा, ठीक है। तो इसको क्लियरली कैसे समझोगे आप, देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर आपको सेल करके काम करना है तो सोलह हज़ार चार सौ चालीस को ब्रेक होने दीजिए। जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होता, वन देखो एक जो मोमेंटम था सेलिंग का वो आपका ये यहाँ पे इन लोगों ने सेल किया, उनको प्रॉफिट मिल गया, जाहिर सी बात है उनके लिए यहाँ पे एग्जिट हो गया, मेरा टारगेट हिट हो गया। मैंने यहाँ पे शॉर्ट किया क्योंकि कल ही बताया था कि फ्लैट खुलता है, स्लाइटली गैप डाउन खुलता है, आप शॉर्ट करके काम करिए, आपको सोलह हज़ार चार सौ पचास तक का टारगेट मिल जाएगा। ये टारगेट मिल चुका है, ठीक है। अब ये फर्स्ट पुल बैक आया है, इस पुल बैक के बाद अगर ये दोबारा से लो ब्रेक करता है तो हम मान सकते हैं ट्रेंड इंट्राडे का नेगेटिव है। बट अगर ये नीचे नहीं आता है और ऊपर ही मूव करता रहता है तो फिर ये ट्रेंड वॉलेटाइल रहेगा, यहाँ पे ये फर्दर गिरावट नहीं आएगी क्योंकि ये ऊपर जाएगा सोलह हज़ार छः सौ तीस के आसपास ये रेजिस्टेंस फेस कर सकता है, ठीक है, इस लेवल के आसपास ये रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। तो यही चैनल के अंदर ये ट्रेड करेगा, ये कोई ट्रेंडिंग नहीं हो पाएगा, ठीक है ना, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। और अगर ये डे लो तोड़ के इसके नीचे ट्रेड करने लगता है तो फिर ये डेफिनेटली ट्रेंडिंग हो सकता है, फिर सोलह हज़ार तीन सौ पचास और सोलह तीन सौ तक का टारगेट आपको देखने को मिल सकता है, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। Bank Nifty की बात करें तो Bank Nifty को भी देख लेते हैं। देखो Bank Nifty में एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, इंस्टेंट रिकवरी और फिर ये फॉल, ठीक है। अब Bank Nifty के लिए आपको पता है सिंपल सी चीज़ है कि इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, पैंतीस हज़ार आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल है, साइकोलॉजिकल लेवल है। पैंतीस हज़ार के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तभी हम यहाँ पे सेल करेंगे, अदरवाइज हम थोड़ा सा अब अवॉइड करेंगे। लेट दम मार्केट को एक प्राइस एक्शन बनाने दीजिए अब कि किस तरीके का प्राइस एक्शन यहाँ पे बनाने की कोशिश कर रहा है, उसी के बाद हमें एक सही डायरेक्शन यहाँ पे देखने को मिलेगी। पैंतीस पाँच सौ और पैंतीस पाँच सौ पचास ये आपके पास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का जोन होगा, तो इस चैनल के अंदर फिलहाल ये ट्रेड करने की कोशिश करेगा। तो सेम चीज़ निफ्टी आपको जब ये सोलह हज़ार चार सौ चालीस ब्रेक कर देता है, इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है, तभी हम कह सकते हैं कि यहाँ पे एक ट्रेंडिंग डे बन सकता है। अदरवाइज ये यहाँ से थोड़ी देर बाद रिकवर होकर डे हाई पे भी पहुँच सकता है और इसी चैनल के अंदर ये वॉलेटाइल रहेगा। ये चीज़ क्लियरली समझ लीजिए आप, यानी एक डायरेक्शन व्यू के लिए हमें क्यूज़ भी थोड़े से नेगेटिव चाहिए, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। अगर करेंटली हम ग्लोबल मार्केट की बात करें तो अभी फ़िलहाल ये करीब करीब ऊपर ही कामकाज कर रहे हैं। अगर ये फ्लैट हो जाते हैं या फिर नेगेटिव हो जाते हैं तो डेफिनेटली सेकंड हाफ में आपको एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है, बट अभी ये वॉलेटाइल रहेगा, ठीक है, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।